आज ढोलकपुर में होली का त्योहार होता है, सभी गांव वाले होली खेल रहे होते हैं, पर भीम हमारा छुप जाता है क्योंकि उसको कलर नहीं लगवाना था। फिर वापस खेलने में लग जाता है। तभी भीम के दोस्त वहां से निकलते और देखते हैं कि भीम को अभी तक किसी ने कलर नहीं लगाया। तभी कालिया अपना आइडिया बताता है कि मैं ऐसे टोकरी में जाऊंगा और लड्डू का लालच दूंगा और जैसे ही लड्डू खाने आएगा मैं उसको रंग लगा दूंगा। तभी चुटकी भी अपना आइडिया बताती है कि मैं वहां जाऊंगी और रिमोट कंट्रोल प्लेन हवा में उड़ाऊंगी और ऊपर से कलर भीम के ऊपर डालूंगी। तभी सब लोग प्लान के मुताबिक काम करने लगते हैं और हमारा भीम इतना तेज है कि उनके दोस्तों ने जो प्लान बनाया था वो सब फेल हो जाता है। भीम फिर सबके ऊपर हंसने लगता है। तभी अचानक उसकी मम्मी पीछे से आ जाती है और भीम को रंग लगा देती है।